हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फाइनेंस लर्निंग विद जय में। दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर आज हम लोग डिस्कस करेंगे। एक्चुअली ओल्ड आज डिस्कस करेंगे कुछ टैक्स के बारे में कि हमारे लिए ओल्ड टैक्स रिजीम बेटर है या फिर न्यू टैक्स रिजीम बेटर है। ये आ, ये कुछ फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर किसी के पास इनकम ज़्यादा है और इनकम के साथ साथ उसका ऑलरेडी जो एक अलाउेबल एक्सपेंडिचर है वो अगर उसका हो रहा है, तो फिर उसके लिए तो बेटर है कि वो ओल्ड टैक्स रिजीम में जाए, क्योंकि बहुत सारे खर्चे हैं जो ओल्ड टैक्स रिजीम में अलाउड किए जाते हैं लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में वो अलाउड नहीं किए जाते। तो आइए वन बाई वन इसको एक पीपीटी प्रेजेंटेशन पे देखते हैं कि वो हमारे लिए किस हिसाब से कौन सा ऑप्शन बेहतर रहेगा। तो देखिए तो देखिए अब ये ओल्ड टैक्स रिजीम है, second column new tax regime है, तो उसके अकॉर्डिंग हमने इनकम टैक्स कैलकुलेट किया हुआ है। तो अगर देखिए, अगर किसी का एक हमने एग्जांपल लेके चल रहा है कि अगर दस लाख का इनकम है विथ फ्रॉम द सैलरी, तो उस केस में जो टोटल सैलरी रिसीप्ट है वो दस लाख हुआ उसका। अब स्टैंडर्ड डिडक्शन अंडर सेक्शन सिक्सटीन जो कि सबको मिलता है, तो अगर आपके पास ओल्ड टैक्स रिजीम ऑप्ट किए हुए हैं तो आपको पचास हजार मिलेगा, न्यू टैक्स रिजीम ऑप्ट किए हैं तो भी पचास हजार मिलेगा। दूसरा आपका एक मेजर कंपोनेंट होता है एचआरए। तो एचआरए के केस में मैंने ये ये एक एज्यूम करके चला है कि जो आपका एग्जेम्प्टेड एचआरए है वो as per the income tax law वो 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 फिफ्टी थाउजेंड का है, तो वो आपको ओल्ड टैक्स रिजीम में तो मिलता है लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में आपको ये नहीं मिलता है। तो ये आपका जो नेट मतलब net income from the salary है वो आ जाएगा नौ लाख रुपए ओल्ड टैक्स रिजीम में, क्योंकि आपको यहाँ पे एक लाख रुपए का डिडक्शन मिला है, जबकि अगर न्यू टैक्स रिजीम में जाएंगे तो केवल पचास हजार का मिला है, इसलिए आपका इनकम फ्रॉम सैलरी नौ लाख पचास हो, नौ, नौ लाख पचास हजार हुआ। अब एक मेजर कंपोनेंट ये भी है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका हाउसिंग लोन चल रहा होता है, तो अगर आपका हाउसिंग लोन चल रहा है तो उसके ऊपर जो मैक्सिमम डिडक्शन है वो सेक्शन ट्वेंटी फोर बी में दो लाख तक का अलाउड होता है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आपने सेक्शन ट्वेंटी फोर बी के अंदर आपको आपको बेनिफिट लेना है तो आपको ओल्ड रिजीम ही ऑप्ट करना होगा, क्योंकि ओल्ड रिजीम आपको अलाउ करता है। लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में जाएंगे तो आपको सेक्शन ट्वेंटी फोर बी का भी डिडक्शन नहीं मिलता है। तो ये अगर आप कंसिडर कर लेंगे तो आपका जो टोटल ग्रॉस टोटल इनकम बना वो सात लाख और नौ सात लाख बना ओल्ड टैक्स रिजीम के हिसाब से, और न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से बना नौ लाख पचास हजार। बेसिकली देखिए पांच हेड ऑफ इनकम होते हैं, तो जिसमें हमने दो पकड़ लिया, income from salary, income from house property, income from capital gain, income from business profession और इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। तो ये पाँचों हेड को ऐड करके आपका ग्रॉस टोटल इनकम बनता है। तो यहाँ पे आपका ग्रॉस टोटल इनकम आपका सात लाख और नौ लाख पचास हजार आ गया। अब यहाँ पे देखिए एक और मेजर कंपोनेंट है चैप्टर सिक्स ए का डिडक्शन। तो चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शन में एटी सी आता है, एटी डी आता है, एटी सी सी डी आता है, आपका एटी, एटी टी टी आता है, एटी जी आता है, एटी जी जी सी आता है, जहाँ पे आप पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूशन को कंट्रीब्यूट करते हैं और वो आपका हंड्रेड परसेंट एग्जेम्प्ट होता है। तो चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शन भी आपको ओल्ड रिजीम में अलाउड होता है, लेकिन न्यू टैक्स रिजीम में नहीं मिलता है। न्यू टैक्स रिजीम में एक होता है eighty C C D two का, जो, जो अगर आपका एम्प्लॉयर अगर कंट्रीब्यूट करता है एनपीएस फंड में, तो उस केस में फिफ्टी थाउजेंड का मिलता है। लेकिन मैंने ये मान के चला हुआ क्योंकि मोस्ट ऑफ द केस में वो फिफ्टी थाउजेंड का कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर करता नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे कंसिडर नहीं किया है। तो अगर आप चैप्टर सिक्स ए का डिडक्शन देखेंगे तो Old Tax Regime में आपको दो लाख पच्चीस हजार का बेनिफिट मिल गया, जबकि न्यू टैक्स रिजीम में नहीं मिला। और ये जो दो लाख पच्चीस हजार का बेनिफिट है वो एक लाख पचास हजार मैंने ये मान के चला हुआ है कि आपका पूरा एटी, एटी सी मिल रहा है। क्यों? क्योंकि अगर आपका दो लाख का इंटरेस्ट जा रहा है तो जो होम लोन के ऊपर प्रिंसिपल है वो अपने आप में एक बहुत मेजर अमाउंट होता है, तो वो आपका एटीसी का पार्ट बनेगा, कुछ आपका बच्चों का स्कूल का फीस जा रहा होगा, कुछ आपने इन्वेस्टमेंट करके रखा होगा, तो वो बनेगा। तो एक लाख पचास हजार मैंने ये लिया हुआ है। एक एनपीएस का जो बेनिफिट है वो over and above one, one एक लाख पचास हजार होता है, तो वो भी मैंने इसके अंदर इंक्लूड किया है। तो एक लाख पचास हजार प्लस पचास हजार दो लाख हो गया, और जो बच गया पच्चीस हजार वो मैंने एट्टी डी लिया हुआ है, जो कि आपका मेडिक्लेम का अगर कोई पॉलिसी आपका पर्सनल पॉलिसी चल रहा है तो उसका भी आप पच्चीस हजार तक का बेनिफिट ले सकते हो। तो इस हिसाब से जो टोटल टैक्सेबल इनकम बना ओल्ड रिजीम में वो बना चार लाख पचहत्तर हजार, जबकि न्यू टैक्स रिजीम में नौ लाख पचास हजार। अब जब आप इसके ऊपर टैक्स कैलकुलेट करेंगे दोस्तों तो आपका जो टैक्स लायबिलिटी बनेगा Old Tax Regime में कुछ भी नहीं बने, नील, नील टैक्स लायबिलिटी है। इसके अंदर आपको एट्टी सेवन ए का भी डिडक्शन मिल जाता है, रिबेट मिल जाता है, सॉरी रिबेट मिल जाता है। उसके बाद आपका कोई भी income tax old tax regime में <coughs> सॉरी नहीं बनेगा। लेकिन अब टैक्स अगर आप न्यू टैक्स रिजीम को ऑप्ट किए हुए हैं तो उस केस में आपका चौवन हजार छह सौ का टैक्स लायबिलिटी बनेगा। तो इस हिसाब से आप अपने आ, जो भी आपका इनकम है और इनकम और प्लस जो आपका ऐसा एक्सपेंसेस है जो कि अलाउेबल है as per the income tax law, तो उसको कंसिडर करके आप अपना कैलकुलेशन देख सकते हैं कि आपकी टैक्स लायबिलिटी क्या बन रही है। तो इस हिसाब से आप अपने टैक्स के आउटगोइंग को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, मतलब अपने फेवर में टैक्स लायबिलिटी को रिड्यूस कर सकते हैं। और एक तरीके का टैक्स प्लानिंग है, और ये टैक्स की प्लानिंग कोई भी कर सकता है और हर किसी को करना चाहिए।
अब आते हैं दूसरे सीट पे। अब यहाँ पे देखिए, जो ये मेजर जो डिफरेंस आता है वो इसलिए आता है क्योंकि जब जो आपका Old Tax Regime है, Old Tax Regime के अंदर ढाई लाख तक का तो कोई टैक्स नहीं लगता, ढाई लाख से पाँच लाख तक पाँच परसेंट है, और पाँच से दस के बाद सीधे ट्वेंटी परसेंट है, और मोर देन टेन लाख में थर्टी परसेंट है। वहीं अगर आप New Tax Regime की बात करेंगे तो New Tax Regime के अंदर, New Tax Regime के अंदर तीन लाख तक कोई कोई टैक्स नहीं, तीन से छः लाख पाँच परसेंट, छः से नौ लाख दस परसेंट, नौ से बारह लाख पंद्रह परसेंट, और बारह से पंद्रह बीस परसेंट, और पंद्रह लाख से ज़्यादा के ऊपर वो है थर्टी परसेंट। अब देखिए, जो आपका इंटरेस्ट ऑन हाउस लोन है ये आपका not allowed in new regime है, एटीसी भी आपको नहीं मिलता है, एनपीएस मिलता है लेकिन एटीसीसी डी टू का मिलता है जो कि आपका एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है, जो कि मोस्ट ऑफ द केस में ऐसा देखने को नहीं मिलता। हाँ, गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में ये होता है। हेल्थ इंश्योरेंस एटी डी ये आप, ये भी आपका अलाउड नहीं है न्यू रिजीम में, जबकि ये सारे ओल्ड रिजीम में अलाउड है। और एक और काफी एक बड़ा कंपोनेंट होता है आपका एचआरए, जो कि एचआरए ओल्ड रिजीम में अलाउड है और New Tax Regime में अलाउड नहीं है। हाँ, अब यहाँ पे मैंने एक पूरा कंप्लीट ये लगाया हुआ है कि इस केस में आपका हम्म, देखिए ये आपका ये एक्सपेंडिचर है और ये Old Tax Regime है और ये as per the New Tax Regime है कि इसके अंदर किस तरीके के बेनिफिट को यहाँ पे अलाउ किया गया है ओल्ड टैक्स में और कौन सा बेनिफिट न्यू टैक्स में अलाउ नहीं किया गया है। तो तकरीबन देखिए सारे ये जो भी हेड हैं जो कि काफ़ी एक मोटा अमाउंट कंट्रीब्यूट करता है आपके इनकम और मतलब सैलरी के इनकम में एक पार्ट, मेजर पार्ट होता है वो। देखिए जैसे H R A old tax में, Old Tax Regime में अलाउड है, यहाँ नहीं है। तो आप यहाँ से ये देख सकते हैं। अभी हम लोग इसको एक्सेल पे भी समझेंगे, वहाँ समझना थोड़ा ज़्यादा ईजी होगा। और हाँ, एक चीज़ और है, अगर अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। आइए देखते हैं एक्सेल सीट को। हाँ देखिए, तो ये हमारा कैलकुलेशन है। तो ये देखिए, सपोज कीजिए कि आपके पास, अब थोड़ा एक चेंज करते हैं, फिगर चेंज करके देखते हैं। सपोज कीजिए कि अगर आपके पास यहाँ पंद्रह लाख का फिगर है, तो पंद्रह लाख के फिगर पे देखिए फिर भी आपके पास जो टोटल टैक्स का आउटफ्लो है वो एक, एक, एक लाख ग्यारह हजार आठ सौ जा रहा है, जबकि न्यू टैक्स रेजिम में एक लाख पैंतालीस हजार छह सौ जा रहा है। लेकिन ये कब है? जब आपके पास ये सारी चीजें हैं। अब सपोज कीजिए कि कुछ है ही नहीं, तो फिर क्या होगा? सपोज कीजिए आपके पास हाउसिंग, हाउस का हाउस लोन नहीं है, हाउसिंग लोन नहीं है, सेक्शन ट्वेंटी फोर बी नहीं है, तो उस केस में आपका जो Old Tax Regime है वहां पे एक लाख इकहत्तर हजार छह सौ जा रहा है, जबकि New Tax Regime में एक लाख पैंतालीस हजार छह सौ जा रहा है। तो आपके लिए इस केस में New Tax Regime बेटर है, ना कि Old Tax Regime. तो ऐसा नहीं है कि ये एक ब्लैंकेट फार्मूला है जो कि आप ऐसे बोल सकते हैं कि हाँ ये हमारे लिए Old Tax Regime बेटर रहेगा या फिर New Tax Regime. ये टोटली डिपेंड करेगा कैलकुलेशन पे और आपका किस हिसाब से एक्सपेंडिचर इनकर्ड, माने आपका एक्सपेंस कैसा है और वो एक्सपेंसेस किस कैटेगरी का है, वो क्या इनकम टैक्स के लॉ के अकॉर्डिंग वो अलाउेबल है या नहीं है। अगर है तो फिर उस हिसाब से कैलकुलेशन होगा और टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट करके देख सकते हैं आप खुद भी कि क्या बन रहा है। मैं ये एक्सेल सीट भी अपलोड कर दूंगा, आप अपना कैलकुलेशन वहां पे डाल के चेक कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अगर हम इसकी बात करें तो हम ये देख लेते हैं कि कौन-कौन सा ऐसा खर्चा है, कौन-कौन सा ऐसा खर्चा है जो दोनों जगह अलाउड है। तो देखिए स्टैंडर्ड डिडक्शन आपका पचास हजार जो कि हमने शुरू में सैलरी में कंसिडर किया हुआ, तो ये तो दोनों जगह है, परक्यूजिट तो दोनों जगह होगा, ठीक है। तो आप L T A Old Tax Regime में है, New Tax Regime में नहीं है, तो इस हिसाब से आप इस एक्सेल सीट में भी जाके देख सकते हैं कि कौन सा खर्चा आपको मिलता है, कौन सा खर्चा आपको नहीं मिलता है। अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है कि देखिए interest on home loan under section twenty fee twenty four B on self occupied और वैकेंट प्रॉपर्टी। तो अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो उस केस में Old Tax Regime में मिलेगा, न्यू टैक्स में नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपका let out property है तो फिर दोनों केस में मिलेगा। तो दोनों में फर्क है, let out और सेल्फ ऑक्यूपाइड। तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं। Employer contribution on NPS CCD two, ये सारे खर्चे हैं जो कि दोनों जगह अवेलेबल होते हैं।
ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर इसको लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए और कमेंट में बता सकते हैं कि वीडियो कैसा बन रहा है, उससे मैं अपना इम्प्रूवमेंट कर सकता हूँ। और अगर आपका कुछ सजेशन हो कि किसी स्पेसिफिक टॉपिक को लेके, तो उस पर भी हम लोग वीडियो बना के वीडियो लेके आ सकते हैं। चलिए, thank you so much, good night.